हेलो मेरे viewers, welcome to Drija's cakes and cooking classes. आज की हमारी रेसिपी है ब्रेड रसमलाई, जो कि बनेगी सिर्फ आधे घंटे में आप इसे बना सकते हो और इसकी टेस्ट भी बहुत बढ़िया आती है। ज़रूर ट्राई करिए रेसिपी को। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारी रेसिपी। उसके लिए मैंने एक कढ़ाई में आधा लीटर फुल फैट मिल्क लिया है। मिल्क को पाँच से सात मिनट तक अच्छे से बॉईल कर लेते हैं। उसके बाद ऐड करेंगे one fourth cup sugar and एक ब्रेड स्लाइस के क्रम मैंने कर लिए ग्राइंडर में, वो क्रम भी ऐड कर लेते हैं। ब्रेड के क्रम्स ऐड करने से दूध में मलाई जैसा इफ़ेक्ट आता है, जो कि स्वाद बढ़ाता है रस मलाई का। सो ये क्रम्स ऐड कर लेते हैं इसमें। क्रम्स के कारण दूध को गाढ़ापन भी आता है, आप देख सकते हो। ब्रेड क्रम्स ऐड करने के बाद पाँच से सात मिनट हमें उसे उबाल लेना है, ताकि जो ब्रेड क्रम्स है वो अच्छे से कुक हो जाएंगे। अब इसमें ऐड करेंगे Saffron, आठ से दस Saffron की स्टिक्स। रसमलाई में इसका ही जो इसेंस है, इस केसर का ही इसेंस बढ़ के आता है। यहाँ पर ऐड कर रही हूँ वन फोर्थ टी एस पी इलायची पाउडर। और अब इसे हम अगेन कुक करते हैं पाँच से सात मिनट। जो हमारा केसर है, केसर का एकदम मस्त येलोइश कलर उसमें आ जाएगा। और आप देख सकते हो कि जो रसमलाई है वो भी गाढ़ी हो, हो गई है हमारी। यहाँ पर हमारा रसमलाई का मिल्क बिल्कुल भी रेडी है। सो चलिए अब यहाँ पे हम, मैंने ली है एक ब्रेड स्लाइस। इसको हम राउंड शेप में कट करते हैं कटर के सहायता से। सो यहाँ पे देख सकते हो एक राउंड शेप में मैंने कट किया है। इसे हम एज अ रसमलाई यूज़ करेंगे। सो प्लेट में मैंने ये तीन ब्रेड स्लाइसेस रख दी है और इसके ऊपर से हम अब जो रसमलाई वाला मिल्क हमने बनाया था, ये मिल्क को इसके ऊपर से गार्निश करेंगे। सो आप देख सकते हो कितना थिक हो चुका है ये मिल्क, क्योंकि हमने ब्रेड क्रम्स ऐड किए थे। ये ब्रेड क्रम्स एज अ मावा जैसे लगते हैं दूध में।
सो ये देखिए, ये हमारी प्लेटिंग हो चुकी है रसमलाई की। इसके ऊपर से मैं थोड़े से पिस्ता स्लाइसेस स्प्रिंकल करूँगी कि रसमलाई में कॉम्बिनेशन केसर और पिस्ता का ही अच्छा लगता है। सो यहाँ पे देखिए बिल्कुल भी रेडी है हमारी रसमलाई। बहुत स्वादिष्ट लगती है ये। रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिए और कैसे बनी है मुझे प्लीज़ कमेंट करके बताइए। अगर आपको हमारी रेसिपीज़ पसंद आती है so please like and subscribe करिए चैनल को। Drija's cakes and cooking classes. Thank you for watching.